आज हम करने वाले रेडमी नोट 12 प्रो की अंबॉक्सिंग यहां पर देख सेते हैं इसके एक युनिट का गिवियो भी करने वाले हैं तो लाइस तक वीडियो को देखते रहे ताकि आप सारे स्टेप्स फॉलो कर सकें बॉक्स कॉन बॉक्स रड़ लेते हैं और इसके उपर प्रिटल क्विक गाइड़ और शाती में ली पॉलीमर केस बंदर की बात किया तो यहाँ आप उनदर में एक फोन देखने को मिल जाता है काफी संदार वला फोन है इसको प्लैस्टिक रेप से बाहर करके दिखाँगा लेकिन अंदर के बॉक्स को देखें तो इसमें आपको तो मिल जाता है एक charging cable जो आपको USB Type-C का cable है काफी अच्छी length और काफी अच्छी quality इसकी दी गई है और इसके साथ ही देखने को मिल जाता है को 67-volt का इलेक्टर जी है दोस्तों काफी fast charge करता है फोन को तो इसके लिए काफी अच्छा साभीत होगा तो चलिए देख लिए फोन क यहां पर हमारा जो फोन है काफी अट्रेक्टिव है जहां दोस्तों ग्लू कलर का फोन इस पर अच्टार लाइट दी गई है इसके बैक सेट में प्लास्टिक मेटर लिए लेकिन काफी स्मूथ लगता है फोन यहां पर ज्यादा फिंगर पेंट्स देखने को नहीं मिलेंग जैक में मिलता है उपर है शकेंडरी माइक लाइट स्फीकर है यहां पर दी मिलेंगा थक। पन्चोल केमरा मिला है वैसे इसमें आपको इन कंडी सेंसर देखने को नहीं मिला है वैसे फोन के डिजाइन काफी दिजाइन है काफी है इसमें देख सकते हैं कि इसकी जो क्वालिटी है बोडिड ज्याइन काफी अची है मेट्रिल्य काफी यूच्छ किये गया है और वहीं पर बात कर दो कि आपको या वन हैंड़ फोन है आप इसको अगर एक हाथ से पकड़ते हैं तो काफी अच्छा फिल होता है फोन को बूट कर लेते हैं और काफी कुछ चीजह इसमें चेक करना है बात करते हैं सबसे पहले हैं इसके डिस्प्ले की इसमें आपको 6.67 इंजेस का ओले डिस्प्ले देखने को मिलता है जो कि एच्छी चीजह देखने को मिलेगा और को कोई भी सीखायत नहीं होगी लेकिन एक चीज की कमी है कि आपको इंडिस्प्ले फिंगर्पीन सेंसर नहीं मिला है जो कि अब ज़रूरी है इसमें मिलना ही चीजह थी और यहां पर बात कर लिया तो इसमें आपको सेंप्ले क्रेट काफी अच्छा है तो काफी स्मूथ करता है इसके लिए हम पहले इसकी जो कि आपको काफी अच्छे ग्रोफिक प्रवाइड करता है यहां पर अगर गेमिंग करते हैं तो आपको काफी समस्या नहीं देखने को मिलेगी पांच जाने में बैटरी है तो काफी अच्छा रिस्पॉंस देगी Android 12 का सपोर्ट है तो सारी चीजह इसमें अच्छी चीज अच्छी बात होती उसमें काफी कुछ इंप्रोव्मेंट हो जाती है थोड़ा सही भी लगता है देखने में फोन प्रीमियम होता है लेकिन यह भी सही है इसको हमने शेटप कर लिया है और यहां पर इसको टेस्ट करते हैं कि सच में काफी अच्छे से अप्टिमाइस कर पा इसका पर अच्छी तरह से वर्ग करता है काफी तरह से अप्टिमाइस कर देता है तो बात कर लिए ओवर ओल फोन की तो यहां पर डिस्पले में तो काफी सांधर फोन रहा है और साधर साधिशाधिक डिजाइन भी काफी अची रही है देख लेते हैं इसकी कैमरे क्या दिय कर दो फॉट्रो का इसका उल्ट्रा वाइड एंगल त्व थोड़ा सा मायूँस करता है और तीस्तरा केमरा दो मेकापीसल मेकरो कमरा लेकिन यहां पर स्विसेंट वर्क नहीं करते हैं और यहां पर फ्र्ण केमरा इसका उसमें आपको सुलन मेगापीसल की कामरे क्वैटी स जो कि वाइड एंगल केमरा भी है उसके उपर पतली सिचिन है हाला कि वैसे ज्यादा तर समस्या नहीं होगी फुल वीडियो रिकॉडिंग कर सकते हैं और ही आपको बैक्षाइड में फॉर के वीडियो रिकॉडिंग का सपोर्ट मिल जाता है बात करते हैं इसके प्रोसेसर की यहां पर प्रोसेसर काफी अच्छा वर करता है अगर आपको यहां पर आपको जो इसका प्रोसेसर के लिए प्रोसेसर दिया गया है काफी अच्छी दरीके से फोन को अटिमाइज करता है और यहां पर बीना लेगिंग के गेम को आप एक्स्प्रियेंश कर सकते हैं तो अगर आप गेम लवर हो गेमिंग करते हो आप अपके लिए फोन बनाए आप फोन ले सकते हो अबरॉल सारी चीज़ें इसमें ऑटिमाइ अगर आप लोग इस फोन को जीतना चाते हैं तो उसके लिए मैंने कंडिशन रखा है कि आपको वीडियो के बीच बीच में हैस्टेक रेडमी नोट 12 प्रो दिखाया जाएगा तो आपको काउंट करना है कि कितनी बार इस सीरीज को दिखाया गया है इस वीडियो में और वह